नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी रेड्मी नोट 10 वर्सस वन प्लस नौद से 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रेड्मी नोट 10 में 6.31 इंच जबकी नौट से 5G में 6.27 इंच की लेंथ मिलती है जोकी रेड्मी नोट 10 से कम है बात करें तो रेड्मी नोट 10 में 2.93 इंच जबकी नौट से 5G में 2.89 इंच की विड्ट मिलती है जोकी रेड्मी नोट 10 से कम है बात करें थिकनेस की तो रेड्मी नोट 10 में 0.33 इंच जबकी नौट से 5G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, Redmi Note 10 में 178.8 ग्राम्स, जबकि 9 से 5G में 170 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Redmi Note 10 में Super AMOLED जबकि 9 से 5G में Fluid AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही, 6.43 इंचेस मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, Redmi Note 10 में 83.53 प्रतिशत जबकि 9 से 5G में 85.31 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही, 409 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो, Redmi Note 10 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और 9 से 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Mono Camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रन्ट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो Redmi Note 10 में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 6 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफोर्मेशन देखते हैं हाद्वेर में सबसे पहले CPU जो की स्पीक के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU की बात करें तो Redmi Note 10 में Adreno 612 जबकी Nord से 5G में Adreno 619 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Redmi Note 10 में Qualcomm Snapdragon 678 और Nord से 5G में Qualcomm Snapdragon 750G मिलता है बात करें RAM की तो Redmi Note 10 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB 6GB की RAM मिलती है जबकी Nord से 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो Redmi Note 10 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB 128GB की Storage मिलती है जबकी Nord से 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Redmi Note 10 में up to 512GB जबकी Nord से 5G में नहीं है अपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी Redmi Note 10 में 5000 mAh जबकी Nord से 5G में 4500 mAh देखने को मिलती है अई ये अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही तीन Colors option देखने को मिलते है सब इंफोमेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Redmi Note 10 में दो वेरियंट देखने को मिलते है जो कि 6GB RAM 64GB स्टोरेज के साथ 12,499 रूपीज 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 14,499 रूपीज में मिल जाता है फायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है Main Camera में Node से 5G आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Node से 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 Pro Max है जो की 21,999 रूपे में मिलता है दुसरा Realme GT Master Edition है जो की 27,985 रूपे में मिलता है तीसरा Samsung Galaxy M32 5G है जो की 22,999 रूपे में मिलता है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco M3 है जो की 11,999 रूपीज में मिलता है और ये सारे Phone की Details आपको Description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना